दोस्तों नमस्कार। पिछले कुछ दिनों से अफगानिस्तान और Taliban चर्चा में है, तो सबसे पहले हम इसी मुद्दे पर संक्षिप्त चर्चा करें, इसके पश्चात अन्य उन खबरों पर चर्चा करेंगे जो exam exam point of view से इंपॉर्टेंट है। तो जब भी आप अफगानिस्तान को जानना चाहते हैं, उस मुद्दे पर जब सोचते हैं, तो सबसे पहले आप उसको उसके भौगोलिक मैप को देखें। जैसा कि आप देख रहे हैं कि उसकी लोकेशंस किन किन देशों से लगी हुई है, Pakistan, Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan। आपके पास वर्ल्ड एटलस होगा, वर्ल्ड एटलस में आप अफगानिस्तान से लगे हुए देशों की सूची देखें और साथ में अमेरिका की क्या पोजीशन है और उससे कितनी दूर पर स्थित है, चाइना कहाँ पर है, रसिया से अफगानिस्तान की कितनी दूरी है, समस्त आप जब मैप के माध्यम से देखेंगे तो चीज़ों को समझने में आपको काफ़ी आसानी होगी। अब हम Taliban को समझें इसके पहले हमें देखें देखते हैं कि आज़ादी के पहले की बात करें जब हम, तो भारत का ही पार्ट था अफगानिस्तान का काफ़ी पोर्शन, और ये भी ब्रिटिश के अंत ब्रिटिश शासित था, अंग्रेज़ों के अंदर अंडर में ही आता था ये। तो उस समय की हम बात करें यदि, तो ब्रिटेन और रसिया के बीच में वर्चस्व रहता था कि अफगान वाले पोर्शन पे वो कब्जा कर जारी अपना बनाए रखे, क्योंकि ये बफर स्टेट के रूप में था ये। फिर जब सेकंड वर्ल्ड वार ख़त्म हुआ, इसके इसके बाद भारत को भी आज़ादी मिली, उस समय जो है कोल्ड वार शुरू हुआ अमेरिका और रसिया के बीच में। तो रसिया और अमेरिका दोनों जो है इस राज्य पे अपना अधिकार बना रखना चाहते थे इनडायरेक्टली, क्योंकि ये बफर स्टेट के बीच में के रूप में कार्य कर रहा था, और रसिया का आधिपत्य था काफ़ी हद तक इसमें अपना वर्चस्व बना के रखा था। लेकिन आप जानते हैं कि जैसा नाइनटीन एटी नाइन के आसपास जब रसिया जो है सोवियत संघ जब बिखर गया, कई दे, कई देश बन गए उसमें, और तब ऐसी स्थिति में उसका वर्चस्व यहाँ कम हुआ, और तब ऐसी स्थिति में अमेरिका ने यहाँ पर वर्चस्व बढ़ाना चाहा ऐसी स्थिति में, और ये रशियन का जो कम्युनिस्ट प्रभाव था उसको ख़त्म करने के लिए अमेरिका ने क्या किया कि जो यहाँ के धर्म धार्मिक संगठन थे, मुजाहिदीन थे, आतंकी संगठन थे, उनको जो है उन्होंने आंतरिक सहायता देना शुरू किया, हथियारों की सप्लाई शुरू की, इस तरीके से अप्रत्यक्ष मदद शुरू की, और अंततः फिर वहाँ कई जो है संगठन पनपे। एक संगठन था वहाँ Taliban. Taliban जो है मूलतः पश्तो भाषा में Taliban का अर्थ छात्र संगठन होता है, स्टूडेंट संगठन होता है, और मदरसों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को इसमें शामिल किया जाता था। यह धार्मिक संगठन था। धीरे धीरे इसने अपनी जड़ें नब्बे के दशक में जो शुरुआत हुई, चौरानवे पंचानवे तक इसने अपनी जड़ें जो है बहुत ज़्यादा मजबूत कर ली एक, और इन्होंने क्या है पूरे धीरे धीरे अफगानिस्तान में कब्जा करना शुरू कर दिया। ये जो है, और धीरे धीरे करके उन्होंने छियानवे तक में पूरे अफगानिस्तान में कब्जा कर लिया। और आपको पता होगा कि पंचानवे छियानवे से लेकर दो हज़ार एक तक जो है अफगानिस्तान में Taliban का ही शासन था। लेकिन 2001 में कुछ ऐसी घटना घटी, यदि आपको याद हो कि क्या अल अलकायदा का जो सरगना था उसामा बिन लादेन, तो लादेन के कहने पे जो है अमेरिका के ट्विन टावर में जो हमला हुआ, और उस घटना के बाद से जो है अमेरिका ने अपना रुख बदला और चूँकि जो अलका अलकायदा था वो Taliban उस समर्थन देता था अलकायदा को, ये माना जाता था कि अलकायदा Taliban के समर्थन में पल पल बढ़ रहा है, इसलिए फिर अमेरिका ने अपनी सेना भेजी अफगानिस्तान में और 2001 से लेके लगभग 20 साल तक लगातार ये अमेरिकी सेना वहाँ थी। और ऐसी स्थिति में फिर वहाँ निर्वाचन भी हुए। अभी आपको पता है कि अशरफ गनी राष्ट्रपति थे जो भाग गए हैं अभी कुछ दिन पहले, और Taliban अंडर कंट्रोल में बना रहा। लेकिन अभी लास्ट ईयर जो है 2020 में Taliban नेताओं और अमेरिकी राष्ट्रपति के बीच में कुछ समझौता हुआ और इसके बाद फिर जो है ये अभी जो है घोषणा की गई थी कि सितंबर तक, 11 सितंबर तक जो है अमेरिकी सेनाएं वापस बुला ली जाएंगी अफगानिस्तान से। और उन्हें उम्मीद था कि Taliban इतनी जल्दी ऐसा कोई कुछ हरकत नहीं करेगा या अफगानिस्तान के लिए कोई ख़तरा साबित नहीं होगा, लेकिन ऐसा हो ऐसा नहीं हुआ, बल्कि जैसे ही अमेरिकी सेनाएं गई पूरी तरह से जा भी नहीं पाई हैं, Taliban जो है काफ़ी तो आंतरिक तौर पे काफ़ी जो है मजबूत होता जा रहा था और उसने शीघ्र ही जो है अफगानिस्तान के एक एक शहरों पे, चाहे वो मज़ार शरीफ हो, काबुल हो, कंधार हो, सब पे कब्जा करना शुरू कर दिया। धीरे धीरे करके पंद्रह अगस्त में जो आपने देखा होगा शुरू किया होगा और अभी जो है आज की आज की डेट पे पूरे अफगानिस्तान में लगभग उसने कब्जा कर लिया है। अब हम कुछ हाईलाइट्स देखेंगे इसके और ये देखेंगे कुछ बिंदुओं पे और कि भारत पे इसका क्या इम्पेक्ट पड़ेगा। और जहाँ सभी देश के जो हैं दूतावास जो हैं वहाँ उनके नागरिक हैं, उनको तो सभी देश अपने अपने यहाँ बुला रहे हैं वापस, लेकिन हम उन पर भी चर्चा करेंगे, उन अफगान निवासियों पर भी चर्चा करना चाहेंगे कि आफ्टर ऑल वो तो देश है, तीन करोड़ की आबादी वाला देश है पूरा, वहाँ के नागरिक तो कहीं जाएंगे नहीं, तो तालिबानी शासन का उन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो सबसे पहले हम कुछ सुर्खियाँ देखें कि जो Taliban के अभी इस समय प्रमुख हैं, अफगानिस्तान के राष्ट्रपति बन सकते हैं, वो नए राष्ट्रपति अब्दुल बरादर बन सकते हैं। तो ये अब्दुल बरादर कौन है ये जानना चाहिए कि अब्दुल बरादर जो हैं इन्होंने अस्सी से अस्सी के दशक में सोवियत संघ के, के खिलाफ युद्ध लड़ा था और बाद में Taliban के राजनीतिक प्रमुख रहे ये, और 2010 से में पाकिस्तान में गिरफ्तार कर लिए गए। 2018 में अमेरिका ने उन्हें छोड़ने के लिए कहा ताकि वो कतर में मध्यस्थता का नेतृत्व कर सकें। अब ये जो है नए राष्ट्रपति बनाए जा सकते हैं अफगानिस्तान में। एक और छोटी सी न्यूज़ है कि Taliban में अफगानिस्तान में जो मंदिर है उनके पुजारी ने कहा है कि भाई भले ही Taliban मुझे मार दे, मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ। अमेरिका ने अफगानिस्तान में अशांति और विभाजन की त्रासदी छोड़ी है। Taliban के कब्जे पे चीन कहना चाह रहा है कि चीन का कहना है कि अमेरिका ने 20 साल तक अपनी सेना रखी, इसके बाद अचानक सेना वापस बुला ली, तो उन्होंने मतलब एक तरीके से आरोप लगाया कि अशांति विभाजन की त्रासदी छोड़ी है। अफगानिस्तान में हमारा मिशन कभी भी राष्ट्र निर्माण नहीं बल्कि आतंकवाद में लड़ाई था। बाइडन, जो अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन बोलते हैं कि हम अफगानिस्तान का राष्ट्र निर्माण नहीं करना चाहते थे बल्कि आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई थी उसमें हम कारगर हुए हैं, इनका मानना है। मल-, मलाला यूसुफजाई आपको जानते हैं कि अफगान महिलाओं को की चिंता हो रही है। 2012 में तालिबानी गोली का शिकार हुई थी और इनको नोबेल शांति का नोबेल पुरस्कार भी मिला था। ये भी महिलाओं और लड़कियों की सुरक्षा के लिए अब चिंतित हैं, जैसे ही Taliban का जो है फिर से सत्ता में आई है। इसके बाद जो है पाकिस्तान ने जो है इमरान खान, ये इनका कहना था कि गुलामी की जंजीरें टूट, टूट गई अफगानिस्तान पे Taliban के कब्जे पे इमरान खान। आप जानते हैं कि पाकिस्तान जो है वो तालिबानी शासन के फेवर में है। यदि हम अन्य देशों की बात करें तो रसिया भी इनडायरेक्टली फेवर कर रहा है, चाइना भी फेवर कर रहा है, <clears throat> शायद इनके व्यक्तिगत स्वार्थ हैं। पश्चिमी देश फेवर में नहीं है। भारत का क्या रुख होगा, भारत को क्या करना चाहिए, ये आगे देखेंगे। रूस ने भी Taliban की तारीफ कहा है, कहा है कि कि काबुल की स्थिति राष्ट्रपति गनी के शासन के मुकाबले ज़्यादा बेहतर है। Taliban ने महिलाओं Taliban ने भी अपना रुख बदला है। आपको पता है कि जब Taliban का 2001 तक शासन था तो काफ़ी जो है बहुत ही कड़ा शासन था, और कड़ा क्या बोलें, ऐसा बोलें कि महिलाओं और जो है मानवाधिकारों की दृष्टि से तो असहनीय था। ये महिलाओं को कोई भी आज़ादी नहीं थी, ना स्कूल कॉलेज जा सकती थी, ना ही जो है उस जो है ना नौकरियों में जा सकती थी, घर से बाहर निकल सकती थी, बल्कि उनको बुर्का जो है हमेशा पहना रहना होता था। शरीयत के आधार पे बोले हम शासन चलाएंगे, इस तरीके की बात होती थी। अभी जो है थोड़ा सा रुख उन्होंने बदला है, लेकिन क्या ये दिखावटी है या वास्तविक होगा कहा नहीं जा सकता। Taliban ने कहा है कि महिलाओं को भी सरकार में शामिल होने दिया जाएगा, स्कूल कॉलेज में उनको जाने दिया जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Taliban के में कब्जे के बाद, जैसे Taliban ने अफगानिस्तान में कब्जा किया है तो काबुल में महिलाओं के सफ़ेद जो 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 महिलाओं के जो पोस्टर थे उसमें सफ़ेद पेंट कर दिया गया है। अफगानिस्तान में महिला न्यूज़ प्रेजेंटर ने तालिबानी नेता का इंटरव्यू लिया है। उससे Taliban ये बताना चाहता है कि हाँ अब जो है दूसरे तरीके से शासन करेगा, लेकिन ये किस हद तक करेगा, किस कहाँ तक ये जाएगा, क्या ये सिर्फ दिखावा है या फिर रियल में ऐसा कुछ होगा, ये भविष्य में पता चलेगा। अभी आप देख रहे हैं कि सभी देशों के जो नागरिक हैं और कुछ अफगान नागरिक भी ये Taliban के डर से जो है देश छोड़ने पे आमादा हैं। अभी कुछ ही दिन कल की ही बात है कि 640 अफगान नागरिक एक अमेरिकी भी सैन्य विमान में, मतलब बिल्कुल इस तरीके से कम स्पेस में जहाँ सिर्फ एक सौ चौंतीस सैनिकों के लिए जो बनाया गया था वहाँ 640 लोग भर के आए हैं। कुछ हताहत भी हुए हैं, कुछ गिरे भी हैं एक आध विमान से, आपने देखा होगा वीडियोज़ में। आर्थिक गतिविधियों के तौर पे देखा तो अफगानिस्तान से आयात बाधित होने के कारण जम्मू में अब जो सूखे मेवे हैं, बादाम है, अंजीर है, पिस्ता है, ये सब महंगे होने लगे हैं। अब अफगानिस्तान में Taliban का भारत पे क्या असर हो सकता है उस पर देखते हैं। तो सबसे पहले जम्मू कश्मीर में Taliban की नज़दीकी देखें हम कि अफगानिस्तान के में जैसे ही Taliban अब चूँकि कब्जा जमा चुका है पूरी तरह से अपनी सत्ता। तो अब जम्मू कश्मीर के नियंत्रण वाली जो रेखा है उससे सिर्फ 400 किलोमीटर दूर है और जम्मू कश्मीर में Taliban की निकटता उन्हें भारतीय क्षेत्र में आतंकवादी गतिविधियाँ प्रमोट करने के लिए सुलभ कर सकती हैं। दूसरी तरफ Taliban ने अफगानिस्तान के बदख्शां प्रांत पर भी कब्जा कर लिया, जो कि पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर की सीमा में है। तो अब आतंकी गतिविधियां बढ़ने के आसार हो सकते हैं, आतंकवाद में भी वृद्धि हो सकती है। क्यों? क्योंकि यूएनओ की रिपोर्ट में भी कहा गया है कि जो Taliban है वो एक तरफ अपने ही देश में अल जो है अलकायदा है, जैसे आतंकी संगठन को सहायता करता है, वैसे जैसे मोहम्मद है, लश्कर तोयबा है, ऐसे आतंकवादी संगठन भी Taliban के साथ मिलकर काम करेंगे। और ऐसी स्थिति में जो है इनको प्रशिक्षण देना और इस इन, इनके ठिकानों का विस्तार अधिक होगा, जिससे आतंकवाद में वृद्धि हो सकती है। पहले जो है तालिब अफगानिस्तान उसके आसपास के कंट्री प्रभावित होंगे और धीरे धीरे यदि संपूर्ण विश्व ने इस पर लगाम नहीं लगाया तो इसका विस्तार काफ़ी अधिक हो सकता है। Taliban को पाकिस्तान का भी समर्थक है, पाक, पाकिस्तान Taliban जो है Taliban है को पाकिस्तान का समर्थन प्राप्त है और ये भारत के लिए बिल्कुल भी अनुकूल नहीं होगा। चीन की चुनौती, चीन ने भी कथित तौर पर कहा है कि वह अफगानिस्तान के Taliban के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध विकसित करने को तैयार है, मतलब उसने Taliban की सत्ता को एक तरीके से मान्यता जल्दी दे देगा। तो ऐसी स्थिति में भारत के समक्ष एक डिप्लोमेटिक रूप से आ, क्या कदम उठाने चाहिए, जरूरी है, एक गंभीर किस्म का मसला होगा। अब बात हम बात करें कि जैसे ही 2001 के बाद अफगानिस्तान में Taliban का सफाया हुआ था, भारत ने वहाँ निवेश किए थे काफ़ी बड़े, अधिक बड़े मात्रा में, दो अरब डॉलर से भी अधिक का निवेश किया था वहाँ पर। अफगानिस्तान का चाहे संसद भवन हो, चाहे पश्चिमी अफगानिस्तान में सलमा डैम हो, चाहे दिलाराम जरंज राजमार्ग हो, चाबहार बंदरगाह हो, सब तरह इसका डेवलपमेंट किया था। कई बहुत सारे प्रोजेक्ट तो पूरे हुए हैं, बहुत सारे अभी रह भी गए हैं प्रोजेक्ट पूरे होने। तो अब क्या इम्पैक्ट पड़ेगा ये भविष्य की गर्त में छुपा हुआ है। हम उसके इतिहास की बात करें Taliban के साथ भारत के संबंध की, तो भारत ने ईरान और रूस के साथ तालिबानी विरोधी उत्तरी गठबंधन को हमेशा वित्त वित्त पोषित किया है। Taliban के फेवर में कभी नहीं रहा भारत। Taliban ने उन आतंक आतंकियों को भी अपना समर्थन दिया, दिया था जो इंडियन एयरलाइंस की जो उड़ान थी 814 उसको अपहृत किया था, आपको याद होगा, जो नेपाल के काठमांडू से दिल्ली में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के रास्ते गई थी, नाइनटीन नाइन्टी नाइन की बात है। फिर अब थोड़ा सा क्या हो सकता है भारत के लिए, अच्छी नीति क्या हो सकती है, क्या करना चाहिए? तो भारत के लिए सबसे कारगर नीति यह हो कि भारत शांत संतुलित रहे और देखे कि अफगानिस्तान में क्या पोजीशन बदल रही है, तदनुसार ही निर्णय ले, है ना। कभी भी कोई निर्णय ऐसा ना हो कि बाद में वो पछताना पड़े कि हमारा डिसीजन गलत हुआ है। और सभी प्रमुख पश्चिमी देशों ने चूँकि Taliban के अधिग्रहण की निंदा की है तो यह भी एक फेवर में जाता है कि जहाँ एक तरफ पाकि, पाकिस्तान, चाइना और रशिया फेवर कर रहे हैं Taliban का, लेकिन मैक्सिमम देश स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज इसका समर्थन नहीं कर रहे हैं। तो जल्दी से स्थिति स्पष्ट होगी कि क्या डिसीजन लेना चाहिए Taliban के। और इन प्रश्नों के बाद हम कुछ अन्य खबरों पे थोड़ा बहुत देख लें कि शुरुआती झटके से सेंसेक्स जो है वो पहली बार इतना हाई लेवल पे पहुंचा है, पचपन हज़ार छः सौ अड़सठ पे बंद हुआ है, तो ये रिकॉर्ड है अपने आप में। चौदह अगस्त को हैती में, जो कैरिबियन देश है हैती, वहाँ भूकंप आया है, काफ़ी लोग वहाँ ख़त्म हुए हैं। और हैती इस समय जहाँ एक तरफ कोरोना से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित था और अपने घरेलू हिंसा से हिंसा से प्रभावित था, राष्ट्रपति की भी वहाँ हत्या कर दी गई थी कुछ समय पहले, इन समस्या से जूझ रहा था और ऊपर से ये भूकंप ने वहाँ की मुसीबतें काफ़ी बढ़ा दी है, ये आपको पता होना चाहिए। हैती की पोजीशन, लोकेशन, जाग्राफिकल मैप में आप देख लेना कहाँ पर है, प्रश्न आने की संभावना बनती है। फिर कुछ वन लाइनर फैक्ट हम <clears throat> रोज़ देखेंगे अंत में दो तीन। जैसे हाल ही में जिस राज्य ने चार हज़ार एक सौ सत्ताईस हेक्टेयर से अधिक वन क्षेत्र पर धमतरी जिले के निवासियों के अधिकारों को मान्यता दी है, तो धमतरी जिले की जब भी बात आएगी तो आप याद रखिएगा छत्तीसगढ़ है। हाल ही में जिस मंत्रालय ने एक ऑनलाइन पोर्टल उत्पादकता एवं सेवाओं को बढ़ाने के लिए प्रशिक्षण लॉन्च किया है, तो मंत्रालय का नाम है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। एक है कि हाल ही में ये करंट पे हम जस्ट चर्चा कर रहे हैं कि जिस उच्च न्यायालय ने केंद्र सरकार के तीस दिसंबर इक्कीस तक राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के सभी रिक्त पदों पर व्यक्तियों को नामित करने का निर्देश दिया है, तो वह दिल्ली उच्च न्यायालय। जनजातीय मंत्रालयों मामलों के मंत्रालय ने वन धन कार्यक्रम के तहत आकांक्षी जिलों को प्राथमिकता के साथ अगले पाँच वर्षों में सभी सत्ताईस राज्यों में जितने जितने वन धन उत्पादक कंपनियां स्थापित करने की योजना बनाई है, कितने, तो कितने की बात है, दो सौ वन धन कंपनियां। जिस राज्य सरकार ने हाल ही में घोषणा की है कि उसकी सरकार बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना के तहत स्मार्ट स्वास्थ्य कार्ड प्रदान करेगी, तो जब बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना की बात करें तो आपको तुरंत याद आना चाहिए बीजू पटनायक, मतलब उड़ीसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंद्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को जितने लाख करोड़ की प्रधानमंत्री गति शक्ति पहल की घोषणा की है, तो अमाउंट याद रहे, कई बार पूछ लेता है, सौ लाख करोड़ रुपए। हाल ही में जिस राज्य सरकार द्वारा अठारहवीं सदी के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी संगोली रायन्ना की जयंती का आयोजन किया गया, तो ये किस राज्य में है? कर्नाटक में। हाल ही में भारत और जिस देश ने अल मोहद अल हिंदी अभ्यास नामक पहला नौसेना संयुक्त अभ्यास शुरू किया है। अल हिंदी अभ्यास लिखा है, कोई ये हिंदी से रिलेटेड नहीं है, नौसेना का संयुक्त अभ्यास है सऊदी अरब के साथ।